पीएम नरेंद्र मोदी और धोनी B.A. पार्ट थर्ड की परीक्षा दे रहे हैं और उनके साथ साथ हमारे बिहार के राज्यपाल फागू चौहान भी कहाँ पीछे रहने वाले थे, उन्होंने भी अपनी पढ़ाई फिर से शुरू की है और बिहार के कॉलेजों से ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी करने की सोची है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, तो दरअसल बात ये है कि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय से ऐसे तीन एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं जहां पर पीएम नरेंद्र मोदी, भारतीय पूर्व कप्तान MS Dhoni और हमारे बिहार के राज्यपाल फागू चौहान की तस्वीर मौजूद है। यानी कि इस विश्वविद्यालय ने एडमिट कार्ड जारी किए हैं जहां पर PM Narendra Modi geography honours paper से अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी करेंगे, जिनका एडमिट कार्ड सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया। देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite, marble, sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New zero mile Dadar road Muzaffarpur. Call double nine three four seven five three triple one.
दरअसल बात यह है कि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय में ऐसे तीन एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं जहां पर तीन विद्यार्थियों के एडमिट कार्ड में उनकी तस्वीर के बजाय नरेंद्र मोदी, महेंद्र सिंह धोनी और राज्यपाल फागू चौहान की तस्वीर मौजूद है। ये तीनों एडमिट कार्ड सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं, जहां पर एडमिट कार्ड में सारी इन्फॉर्मेशन उस विद्यार्थी की है जो परीक्षा देने जा रहा है, लेकिन उसमें तस्वीर नरेंद्र मोदी की लगाई गई है। नरेंद्र मोदी की तस्वीर वाला एडमिट कार्ड जोरों शोरों से सोशल मीडिया पर छाया हुआ है, जिस पर कैंडिडेट का नाम गुड़िया कुमारी है, जो ज्योग्राफी ऑनर्स की परीक्षा आने वाले चौदह तारीख यानी कि दो दिन बाद देने वाली है, जिसका एडमिट कार्ड ग्यारह तारीख को इशू किया गया, जहां नाम, registration number, roll number, year और सारे ऑनर्स पेपर सही सही लिखे हुए हैं, लेकिन केवल गुड़िया कुमारी की तस्वीर की जगह नरेंद्र मोदी की तस्वीर लगी हुई है, जिसे Twitter के माध्यम से नगेंद्र सिंह नाम के एक यूजर ने शेयर किया है, जहां उन्होंने ये भी लिखा है कि ये केवल बिहार में ही हो सकता है, यानी कि ऐसी लापरवाही की घटना केवल बिहार राज्य की ही परीक्षाओं में हो सकती है। दूसरा एडमिट कार्ड जिसमें बिहार के राज्यपाल फागू चौहान की तस्वीर है, ये भी ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से ही सामने आई है, जहां पर रवीश कुमार सानू नाम के एक छात्र का एडमिट कार्ड है, जो कि हिस्ट्री ऑनर्स की परीक्षा देने वाले हैं। ये परीक्षा 12 सितंबर से शुरू हो जाएगी, क्योंकि इस एडमिट कार्ड में फागू चौहान की तस्वीर है, इस वजह से ये छात्र शायद इस साल परीक्षा ना दे पाए। तीसरा एडमिट कार्ड भी ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से ही सामने आया है, जिसमें विद्यार्थी की तस्वीर की जगह पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की तस्वीर है। दरअसल ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी ने समस्तीपुर और बेगूसराय जिले के छात्रों की बीएड पार्ट थर्ड की एडमिट कार्ड जारी की है और ये सभी एडमिट कार्ड ऑनलाइन माध्यम से डाउनलोड किए गए थे, जिसमें पीएम नरेंद्र मोदी, पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और बिहार के राज्यपाल Fagu Chauhan की तस्वीरें छपी है। हालांकि जब इस विषय में यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार मुश्ताक अहमद से बातचीत की गई तो उन्होंने कहा इसमें हमारी कोई भी गलती नहीं है, यानी कि यहाँ रजिस्ट्रार ने अपना पलड़ा झाड़ लिया है। रजिस्ट्रार का कहना है कि एडमिट कार्ड के लिए छात्रों को अपनी फोटो और डिटेल्स खुद देनी पड़ती है और इसी के आधार पर एडमिट कार्ड बनाए जाते हैं। PM Narendra Modi, MS Dhoni और राज्यपाल फागू चौहान की तस्वीर दे दी गई है, इस वजह से एडमिट कार्ड पर उन्हीं की तस्वीर छपी है। हालांकि ये विश्वास करने लायक बात नहीं है, क्योंकि इन गलतियों की वजह से छात्रों का पूरा का पूरा साल बर्बाद हो जाएगा और कोई भी छात्र नहीं चाहेंगे कि उनके एक साल की पढ़ाई और उनका पूरा साल बर्बाद हो जाए। कोई भी छात्र ये जानबूझकर क्यों ही करेगा। बाकी अगर रजिस्ट्रार साहब ऐसा कह रहे हैं तो इस बात की जांच पड़ताल जरूर होगी। साथ ही साथ मुश्ताक अहमद ने ये भी कहा कि ये सब जितनी भी गड़बड़ी हुई है इस बात की हम लोग जांच करवाएंगे। यहाँ पर मुश्ताक अहमद ये भी कहते हैं कि ये सभी गड़बड़ी हमें सोशल मीडिया के माध्यम से ही पता चला है, किसी ने इस बात की शिकायत भी नहीं की थी, लेकिन जब मुझे इस जानकारी मिल गई है तो मैं इस बात की जांच करवाऊंगा और इस मामले को लेकर छात्रों को कारण नोटिस जारी किया गया है। यानी कि नोटिस जारी करके ये बात बताया गया है कि छात्र एडमिट कार्ड में गलती होने का कारण बता सकते हैं और साथ ही साथ एडमिट कार्ड में जो भी गलतियां हुई है उसकी शिकायत भी यूनिवर्सिटी में जाकर कर सकते हैं। मुश्ताक अहमद ने ये भी कहा कि इस मामले की जांच में जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ जल्द से जल्द हम एफआईआर दर्ज करवाएंगे और हम इस बात का विशेष ख्याल रखेंगे कि इस व्यक्ति को कड़ी से कड़ी सजा मिले, क्योंकि इस घटना से हमारी यूनिवर्सिटी की बदनामी हुई है और एडमिट कार्ड प्रधानमंत्री, राज्यपाल और साथ ही साथ महेंद्र सिंह धोनी की तस्वीर छपना एक गंभीर मामला है। वैसे आपको बता दें कि पहले भी बिहार में एक एडमिट कार्ड पर इमरान हाशमी और सनी लियोनी के नाम छपे थे, तो ये बिहार के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी देखने वाली बात ये होगी कि कब तक इस मामले में कोई कार्रवाई की जाती है। इसको लेकर अगर कुछ भी अपडेट आता है तो हम आपको जरूर बताएंगे। बाकी आप इस विषय में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।